नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का अपने YouTube channel AD smart classes में। आज हम लोग हिंदी की क्लासेस में एंट्री करते हैं और कल हम लोग संधि के दोनों पार्ट पढ़ लिए। देखो संधि में क्या था, स्वर संधियाँ और व्यंजन संधियाँ दोनों थी। तो स्वर संधियाँ, व्यंजन संधियाँ और विसर्ग संधियाँ, तीनों प्रकार की संधियाँ हम लोगों ने पढ़ ली। एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, देखो संधि हो गया, समास हो गया, अलंकार हो गए, है ना, तो ये सारी चीज़ें आती हैं। तो इस वजह से हम लोग संधियों को आपको दो क्लासेस में इसीलिए पढ़ाया, जिससे आप लोगों को पूरा मैटर उपलब्ध हो जाए। और इसकी जो पीडीएफ है वो एक बार हम फिर से बताना चाहेंगे कि पीडीएफ आप लोगों को AD SMART CLASSES के उसमें आप लोग जाइएगा टेलीग्राम चैनल पे, तो वहाँ पर बेटा मिल जाएंगी। AD smart classes, AD smart classes करके आपको टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, ठीक। और इसमें आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, जिससे आप लोगों को जो पीडीएफ्स हैं और इसमें कुछ करंट के क्वेश्चंस भी भेजे जा रहे हैं टीम द्वारा, तो करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस हैं। कुल मिला के आगामी जो भी एग्जाम्स हैं उनको ध्यान में रखते हुए। और एक चीज़, केवल यूपी पुलिस के लिए ही नहीं, हिंदी जैसे आगामी आप लोगों का शायद दिसंबर में R O A R O भी लगा हुआ है, ठीक। तो R O A R O में तो हिंदी का काफ़ी रोल है, है कि नहीं है? तो हम कहते हैं क्यों ना अगर आप अभी रेगुलर एक वीडियो देखते रहो, और कौन सा बहुत देर का है, पचास मिनट या एक घंटे का वीडियो रहता है, तो पचास मिनट या जो भी पचपन मिनट तक का वीडियो है, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखिए, जिससे आपको पूरा कंटेंट मिले। भाई पता चला आपने पाँच मिनट देखा नहीं, कुछ दूसरा काम करने लगे, तो क्या फिर समझ में आएगा, है ना। अगर आपके लिए इतनी मेहनत की जा रही है या आपके एग्ज़ाम को देखते हुए हम लोग ये लगे हुए हैं कि चलो आप लोगों को ये मिल सके चीज़ें, तो बेटा एक बार ये ज़रूर करिएगा कि वीडियो आप लोग देखिए, पूरा देखिए, जिससे कम से कम आप लोगों को जो हम लोग देना चाहते हैं, क्योंकि देखो एक बार क्या होता है जब हम स्वतः पढ़ते हैं या सुनते हैं तो सुनने में भी कुछ चीज़ें याद रहती हैं, है ना। तो जब आप पूरा वीडियो देखोगे, ऑफलाइन क्लास में क्या होता है, बच्चे सुनते रहते हैं, है ना, पता चला एक महीने दो महीने लगातार पढ़ते रहते हैं, तो उनके दिमाग में एक बात आती है, हाँ यार सर इसके लिए बताया करते थे, इसको ये बोला करते थे। तो कम से कम आप लोग भी फुल कंसंट्रेट होके, फुली कंसंट्रेट होके कम से कम वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, वीडियो को आप लोग पूरा देखें, जिससे आपको वो कंटेंट मिल सके, वो चीज़ें मिल सकें जो हम लोग प्रोवाइड कराना चाहते हैं। बीच बीच में अब पता चला हमने अगर सपोज that आज आप लोगों को समास बताना स्टार्ट किया और अगर हमने आपको स्टार्टिंग में डिटेल बताई, समास की डिटेल बताई, और डिटेल के बाद हमसे सिर्फ अव्यय आपने देखा और इसके बाद बाकी के पांच छोड़ दिए, और क्वेश्चन मान लो यहाँ से आ गया तो क्या करोगे? क्या क्लास में बताया नहीं जाएगा? बताया तो पूरा गया, है ना? तो इस वजह से इसमें आपका लॉस ना हो तो आपका भी लॉस नहीं होगा कि भाई चलो हमने सारी चीज़ें देखी और हम लोग सिर्फ़ UPP को ध्यान में रखते हुए नहीं काम कर रहे हैं आर ओ आर ओ हो गया ssc gd हो गया, ठीक, और भी जो अदर UPSSSC हो गया, आगे यूपी pet इसी के थ्रू आने वाला है, ठीक, या जो भी एग्जाम्स हैं तो उसमें जहाँ पर भी हमारी हिंदी की आवश्यकता है, हिंदी की डिमांड है, हम लोग वो चीज़ें जो है कवर करेंगे। तो चलो अच्छा अब चलते हैं हम लोग नेक्स्ट अपनी क्लास में, ठीक। संधियों को हमने पढ़ रखा था, संधियाँ, स्वर, व्यंजन और विसर्ग संधि। अगर आप लोगों को कोई कंफ्यूजन हो उसमें तो आप कमेंट बॉक्स में जाके वीडियो के उसमें आप क्वेश्चंस रख सकते हो कि सर इसमें ये कैसे हो गया या ये चीज़ समझ में नहीं आई, कमेंट तो कर ही सकते हो अगर कोई आपको कंफ्यूजन है। इसके बाद जैसे आज हम लोग पढ़ेंगे समास, आप लोग देखिए अगर इसमें कहीं भी डाउट हो, कहीं कोई शंका हो, ना समझ में आ रहा हो इसका ऐसे क्या हो गया, तो आप लोग अगर अभी लाइव नहीं जुड़ रहे हो या लाइव अभी हम लोग नहीं स्टार्ट कर रहे हैं, तब तक आप लोग अपना उसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि सर इसमें हमें ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, है ना। तो उससे क्या होगा, हमें भी पता चलेगा कि नहीं बच्चे इतना पढ़ रहे हैं या इतने समझ रहे हैं या इतना जो है सीरियसली पढ़ रहे हैं उसको, है ना। तो चलो बेटा आज हम लोग अब स्टार्ट करते हैं अपना प्रकरण, हमारा समास है। और समास देखो, समास क्या है हमने बताया था, सुनते जाना। संधि में क्या होता था, वर्णों को हम लोग, वर्णों की संहिता हो जाती थी, वर्णों का मेल हो जाता था और वर्णों से मिलके शब्द बनते हैं तो अपद बनते हैं। तो हुआ क्या कि जहां पदों का संक्षिप्तीकरण हो जाए, पद जो है कई सारे पद मिलके एक हो, वहां पर हमारा क्या होता है, उसे को समास कहते हैं। समास के लिए बहुत अच्छी परिभाषा संस्कृत में बताई गई। देखो क्या बताया गया, अनेक पदानाम एक पदी नाम भवनम समासा। अनेक पदों का एक पद हो जाना वही क्या है, हमारा समास है। एक और सी सिंपल सी परिभाषा है, समसनम समासा। मतलब इसका ये हुआ कि संक्षिप्तीकरण, समसनम का मतलब बेटा होता है संक्षिप्तीकरण।
संक्षिप्तीकरण समास है। बताओ, इससे अच्छी आपको परिभाषा कौन देगा समास की? कि समासः का तो समसनम समासः। समासः कति विधा तो समासः षट विधा मतलब छह प्रकार का है। वैसे तो आ, किसी ने चार प्रकार के माने, किसी ने चार भेद माने, किसी ने पाँच भेद माने, लेकिन आप अपने स्तर से देखो जो आपको पढ़ने हैं, ज़्यादा डिटेल में ना घुसो। <coughs> जो आपको पढ़ने हैं वो कितने हैं हिंदी में समास? छह प्रकार के, ठीक। अब उसके कौन कौन से भेद हैं, क्या हैं, वो हम सब लोग देख लेते हैं। तो समास में सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि समास, हम लोगों ने ये देखा कि क्या है, वर्णों का एक हो जाना, संक्षिप्त हो जाना, संक्षिप्तीकरण, वही हमारा क्या कहलाता है, समास कहलाता है। वर्णों का नहीं, पदों का, ठीक। और वर्णों का जब हम मेल कर देते थे तो वो क्या कहलाता था, वो संधि कहलाता था, ठीक। तो बेटा अंतर डिफरेंस क्लियर हुआ ना, संधि और समास। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, यहाँ वर्णों का मेल होता है, वर्णों के मेल से जो विकार उत्पन्न हो, ठीक, यहाँ वर्णों की भूमिका होती है और यहाँ पर पदों का एक हो जाना। तो यहाँ पर वर्ण और यहाँ पर पद, पद मतलब समझते हो ना, जैसे देखो, जैसे ये देखो, राजा का पुत्र है ना, राजा का पुत्र। अब हम यहाँ पर कितने पद हैं देखो, राजा पुत्र का, ये सब पद ही तो हैं। अब इसमें क्या किया गया, राजा का पुत्र, ये सब क्या है, पद हैं। अब इसमें हम लोगों ने जब इसका संधि करे, इसको समास करेंगे तो हमने बना दिया राजपुत्र, या हिंदी में पढ़ो तो राजपुत्र है ना, राजपुत्र बना दिया। जैसे देखो गंगा के समीप, तो इसको बना दिया उपगंगम। अब यहां पर हुआ क्या कि आपने उप माने हो गया समीप और गंगा के समीप तो उपगंगम बन गया। तो यहां पर कहने का मतलब ये था, जहां पदों को हमने संक्षिप्त कर दिया, पदों को हमने संक्षिप्तीकरण कर दिया, वहां हमारा क्या हो जाएगा, समास कहलाएगा, ठीक। अब देखो हम लोग चलते हैं कि समास के कितने भेद हैं। तो बेटा समास के छह भेद हैं। कितने भेद हैं समास के? छह भेद हैं, ठीक। समास के टोटल छह भेद हैं, ऐसे याद रखो। अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बेटा बहुव्रीहि समास। जल्दी से नोट करो इनको, कौन कौन से समास हो गए? नंबर एक अव्ययी भाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास। अब देखो तुम लोगों को जैसे होता क्या है, देखो टैगलाइन हम भी बना के बता सकते हैं कि भाई पाँच मिनट में समझे पूरा, है ना, <laughs> समास। मतलब ऐसा नहीं है, हम आप लोगों को भ्रमित नहीं करना चाहते। मतलब जो यथावत है कि भैया कम से कम एक घंटे समझो, पैंतालीस मिनट समझो, आधे घंटे समझो। जब समझोगे तभी तो प्रश्न कर पाओगे। केवल पाँच मिनट में आ, कहीं से समास बाहर नहीं जाएगा। अरे भैया कैसे नहीं बाहर चला जाएगा, इतने हजारों शब्द हैं, हैं? <laughs> और कहने का मतलब ये हुआ, हमें ये लगता है कि यार बना के हम भी बता देते भाई पाँच मिनट में समझे, पूरा यूपी पुलिस यहीं से आएगा, कैसे आ जाएगा समास के क्वेश्चंस हैं। तो कम से कम इसमें ये रहेगा कि <laughs> जो भी क्लास हो वो आप, अब जैसे छह भेद हैं तो छह भेद को यार जब तक समझोगे नहीं तब तक कैसे कर पाओगे, है ना। तो इसीलिए हम ये कर सकते हैं कि एक मेथड होता है ना कि किसी ने आपको शॉर्ट में उसका बेस बेस बता दिया, जल्दी जल्दी बता दिया, और जब हम डिटेल में उसको पढ़ते हैं तब उसके नियम भी पढ़ते हैं, उसके अपवाद भी पढ़ते हैं, है ना। क्वेश्चंस क्या होता है, तुमने नियम नियम पढ़ लिए, अब अपवाद तुमने नहीं पढ़ा। जैसे तुमने देखा होगा नवरात्रि, ऐसे देख लो, पंचगौ, पंचगव लिखा है, ठीक। तो पंचगव का जब हम आ, क्या है, पंचगव हमारा कौन सा समास है, तो यहां पर द्विगु समास है। अभी हम केवल समास समझा रहे हैं ऐसे ही, अभी डिटेल में चलेंगे, पीडीएफ से पढ़ाएंगे। द्विगु समास है। अब देखो बेटा, द्विगु क्या कहता है कि जहां पर संख्यावाची शब्द हो वहां पर द्विगु समास हो जाएगा। सभी ने मान लिया संख्यावाची शब्द है, द्विगु समास हो गया। पंचगव है, नवरात्रि है, चौराहा है, मतलब जो भी है, जितना भी चौराहा, चार, चार राहों का समूह, तो आपका अष्टाध्यायी, ठीक। मतलब जहां पर आपको संख्या दिख गई आपने उसको क्या किया, लगा दिया द्विगु समास। चलो भाई एक मिनट की ट्रिक हमने समझ ली। अब लेकिन यहां पर अगर आ जाए पंचगंगा, अगर पंचगंगा आ जाए, वैसे संस्कृत में लिखा जाता है पंचगंगम, मान लो ये आ जाए, क्या आ जाए, दिख रहा है कि नहीं? चलो देखो ऐसे समझ लो, सही से लिख दें, है ना, क्योंकि इसमें कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो किसी खास एग्जाम के लिए सिर्फ हिंदी पढ़ रहे होंगे, उनका बैकग्राउंड हिंदी नहीं होगा, इंग्लिश होगा। अब उनको बीच बीच में हम संस्कृत ले आते हैं तो उन, वो तो बेचारे और नहीं समझ पाते होंगे। <laughs> लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है। संस्कृत की जो जननी है वो तो हिंदी, हिंदी की जो जननी है वो तो संस्कृत ही है, है ना। तो है तो रिलेटेड तो वही है, देवनागरी भाषा से ही लिखी, लिपि से लिखी गई, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये समझो कि अब आपने, आपको किसी ने बता दिया भैया इसमें जब संख्यावाची दिगु संख्या आ जाए तो वो दिगु समास होता है। हमने नियम पढ़ लिया, लेकिन अब अपवाद भी तो समझ लेना। जैसे पंचगंगम है, अब आपको लगेगा कि यार सर ने बता दिया था संख्या हो तो भैया दिगु हो जाता है, यहाँ पर तो पंच है, यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर भी दिगु हो जाएगा, लेकिन गलत है। यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ दिगु नहीं होगा, यहाँ आपका होगा कौन सा समास, अव्ययी भाव समास। कौन सा समास होगा, अव्ययी भाव समास। अब आपको जल्दी से प्रश्न पत्र में जब देखने को मिला पंचगंगम, अब आपको लगा अरे यार ये तो बिल्कुल सिंपल सा आ गया था, बिल्कुल पंचगंगम पंच दिया था भाई साहब, दिगु समास कर दिया हमने संख्यावाची दिगु से, है ना। लेकिन एग्जामिनर ने क्या किया, एग्जामिनर ने आपको क्या क्वेश्चन वहीं पे भटका दिया। उसने किया संख्या तो दे दी, लेकिन भैया अपवाद दे दिया अव्ययी भाव में, ये इसका अपवाद हुआ दिगु का, है ना। तो अव्ययी भाव में एक सूत्र आता है नदी भिश्च। क्या आता है, नदी भिश्च, मतलब नदीवाची अगर संज्ञा है, नदीवाची शब्दों के आगे अगर संख्या आ रही है तो वहां पर आपका दिगु ना होके कौन सा समास हो जाएगा, वहां पर अव्ययी भाव समास हो जाएगा। इतनी बात समझ में आई? चलो ये इतना समझ लो। अव्ययी भाव समास में देखो आपने ये देखा, जहां पर बेटा अव्यय अव्यय आदि दिए गए हों, मतलब एक ओवरऑल ये आप कैसे पता कर सकते हो उसकी बात बता रहे हैं। जहां ओवरऑल अव्यय उपसर्ग ये सारी चीजों से अगर स्टार्ट हो रहे हो शब्द, तो वो हमारा अव्ययी भाव में होगा। प्रायण पूर्वपद प्रधान अव्ययी भावा।
मतलब समझ गए ना, प्रायण पूर्व पद प्रधान अव्ययी भाव। जिनका पूर्व पद प्रधान हो, वो अव्ययी भाव समास होता है। जैसे देखो, गंगायाम समीपम। तो किसके समीप? तो बोले गंगा के समीप। प्रधान कौन है? मुख्य कौन हुआ? मेन कौन हुआ? प्राथमिक कौन है? तो गंगा। किसके समीप? तो गंगा के समीप। गंगा ही ना हो तो उसके समीप कौन हो? है ना? तो गंगा, ये आपका हो गया। अब देखो, समीप की जगह उप का प्रयोग किया जाता है। अब इसकी, उस पे अगर जाओगे सिद्धि पे कैसे क्या होगा तो कई सूत्र लगते हैं जिसमें उप आपका पूर्व में आ जाता है, ठीक? तो ये आपका इसका उप हुआ, उप पहले आ जाएगा और गंगा, उपगंगा, ठीक? उपगंगा हो जाएगा गंगा के समीप। तो कहने का मतलब ये है कि जहाँ आपके अव्यय से स्टार्टिंग हो, बताया जाए, वहाँ पर आपका अव्ययी भाव हो जाएगा। तत्पुरुष समास देख लो। तत्पुरुष समास में आपका क्या होता है कि उत्तर पद प्रधान होगा, ठीक? तत्पुरुष समास। अब तत्पुरुष के ही दो भेद हो जाते हैं। कभी कभी तो प्रश्न केवल यही आ जाता है कि उत्तर पद प्रधान किसका होता है? उत्तर पद प्रधान कौन सा समास होता है? उत्तर पद प्रधान कौन सा हो जाएगा? तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक? जैसे जैसे आपको हमने यही बता दिया, राजा का पुत्र, राजपुत्रा। और यहाँ पर तुम बेटा देखना, जितनी भी विभक्तियाँ हैं, वो द्वितीय विभक्ति से लेकर सप्तमी विभक्ति तक वो सब आ जाएँगी। जब आप उसका अर्थ निकालोगे ना, जैसे कि यूपदारू हो गया, है ना, या और भी जो जितने शब्द हैं भूत बलि हो गया, भूत के लिए दी जाने वाली बलि, चतुर्थी तत्पुरुष, है ना, तो संप्रदान तत्पुरुष, ऐसे करके तत्पुरुष हो गया। तत्पुरुष का ही भेद कर्मधारय होता है। जब दोनों प्रथमा प्रथमा विभक्ति में हो तो हमारा कर्मधारय, जिसको हम विशेषण विशेष से भाव बोलते हैं, विशेषण विशेष से मतलब इसमें विशेषण विशेषता बताई जा रही होगी, ठीक। जैसे देखो पीताम्बरा, ठीक। अब देखो पीताम्बरम, हाँ। अब देखो दिगु समास में क्या हो जाएगा? दिगु समास संख्यावाची, दिगु समास क्या हो जाएगा? संख्यावाची। यहां तक अच्छा समझ में आया? एक मिनट, यहां तक समझ में आया? देखो यहां पर, यहां तक तो समझ में आ गया होगा तत्पुरुष, ठीक। कर्मधारय में क्या होगा? विशेषण, आपको विशेषता बताई जा रही होगी। जैसे आपका ये पीतांबर है, ठीक। तो अब देखो पीताम्बरम, ऐसे करके इसमें क्या हो जाएगा? पीला अंबर। तो अब जो अंबर कपड़ा या पीला, तो पीला क्या है? विशेषता बताई जा रही है। यहां पर आपका कर्मधारय हो जाएगा, ठीक। दिगु समास में आपकी संख्यावाची, संस्कृत ने सीधा इसके लिए नियम बताया, इसका, इसकी परिभाषा बता दी, संख्यावाची दिगो। जो संख्यावाची हैं, वो कौन है? दिगु हैं। लेकिन वो अपवाद छोड़ के जो हमने अपवाद बताए, है ना? अगर नदी के साथ संख्या आ रही है, नदी के साथ, नदी का नाम के साथ कोई संख्या आ रही है तो वहाँ पर आपका दिगु नहीं होगा नहीं होगा, केवल और केवल अव्ययीभाव समास होगा। द्वंद्व समास बेटा क्या होता है? जहाँ दोनों, दो योग बताया जाए, ठीक? द्वंद्व योग बताया जाए। इसके बाद बहुब्रीहि समास में क्या हो जाता है? अन्य पद की प्रधानता होती है। अन्य पद की प्रधानता का मतलब ये हो गया, जैसे कोई एक तीसरा अर्थ निकले, जैसे दशानन तो दशानन किसके लिए फ़ेमस है? दशानन बताओ, रावण के लिए ना? इसके बाद गजानन तो जहाँ पर आपके सीधा सीधा पर्यायवाची शब्द आए, ठीक, वहाँ पर बेटा क्या हो जाता है, जो पर्यायवाची शब्द हैं, वो सब आपके किसमें आ जाएँगे? बहुव्रीहि समास में। ठीक तो ये तो एक ओवरऑल इसका वो हो गया। अब चलो बेटा हम पीडीएफ से आप लोगों को जल्दी से बता दें। ये देखो, ठीक है, पीडीएफ से समझ लेते हैं थोड़ा। इसमें क्या होगा, आपको एग्जाम्पल्स मिल जाएँगे सारे, है ना, लिखने नहीं पड़ेंगे। आप एग्जाम्पल एक बार में कई एग्जाम्पल्स देख सकते हो। जैसे देखो, दिख रहा है ना ये साफ साफ? हाँ, अब दिख रहा होगा। देखो, समास हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, तो क्या है समास शब्द सम और आस, ठीक, शब्दों के योग से बना है। समास पे ज्यादा डिटेल में ना जाओ, किससे बना है क्या है, केवल इतना समझो कि समास का शाब्दिक अर्थ है संक्षिप्त करना। वही हमने बताया था ना, सम सनम समासा, संक्षिप्तीकरण ही समास है, है ना। वही चीज आपकी यहाँ पर लिखी है कि शब्दों को पास में लाना, पदों को पास में लाना या संक्षिप्त करना, संक्षेपीकरण करना, दैट इज वही हमारा क्या है, समास है। दो या दो से अधिक शब्दों के सार्थक मेल को समास कहते हैं। अब यहाँ पर समझने वाली बात बेटा ये है कि समास के कितने भेद हैं, तो समास के छह भेद हैं। कितने भेद हैं? छह भेद हैं। समास के कितने भेद हैं? छह। मुख्यतः चार भेद होते हैं, ये भी बताया, कोई चार मानता है, कोई पांच मानता है, ठीक। द्विगु समास व कर्मधारय समास दोनों तत्पुरुष समास के भेद हैं, ठीक। ऐसा हुआ, हुआ क्या कि तत्पुरुष ही था, तत्पुरुष से ही होता क्या है कि एक में आपकी प्रथमा, दो चीजें, दो पद हैं, एक में प्रथमा हुआ, दूसरे में भी प्रथमा विभक्ति रही, तो वहाँ पर ही हमारा वो कर्मधारय बन गया।
और जहाँ पर इसका पहली पद में विभक्ति प्रथमा रहेगी और दूसरे में अन्य विभक्ति हो जाएगी प्रथमा के अतिरिक्त, वहाँ पर बेटा क्या हो जाएगा? आपका तत्पुरुष हो जाएगा। तो यहाँ पर अंतर कहाँ से आ गया? यही तत्पुरुष का इसी से अंतर आ गया कि जब तभी इसको समानाधिकरण तत्पुरुष बोला जाता है। समानाधिकरण, क्योंकि इसके दोनों के अधिकरण क्या होते हैं? समान होते हैं। मतलब प्रथमा में है, इसमें भी, मतलब दोनों की विभक्तियाँ समान होती हैं। लेकिन अब ये विभक्तियाँ कैसे पता चलेंगी? ये जब आप संस्कृत वाले संस्कृत से समझोगे, है ना? लेकिन संस्कृत से तो आपको समझना नहीं है, तो कोई बात नहीं, केवल इतना समझो कि तत्पुरुष का भेद कर्मधारय और कर्मधारय का भेद दिगु है। ठीक, जहाँ संख्या आ गई उसी को दिगु बोल दिया गया। तभी इसके लिए आ गया कि संख्यावाची दिगु। क्या आ गया? संख्यावाची दिगु। जो दिगु है वो संख्यावाची है। ठीक, तो यहाँ तक समझ लो। अच्छा, आगे देखो, हम लोग देखते हैं, इसके आगे चलते हैं। देखो, इसके छह भेद बता दिए गए। इतना बात तो क्लियर हो गई ना कि भैया छह भेद होते हैं। छह भेद के बाद सबसे पहले हम अव्ययी भाव में आते हैं। अव्ययी भाव समास देखो, जिसको यहाँ पर भी नोट करना हो धीरे से नोट कर लेना, पढ़ते जाना। लेकिन यार पूरा पढ़ो इसलिए क्योंकि अगर पूरा पढ़ोगे तभी आप कुछ लेके जाओगे, है ना। केवल दो चार पाँच मिनट देखा तो दो चार पाँच मिनट तो बातें ही चलती रहती हैं, है ना। तो कम से कम इसको पूरा देखो, एक बार समझो। जब एग्जाम में क्वेश्चन आएँगे तब लगेंगे कि हाँ यार आ, कुछ अच्छा पढ़ा हम लोगों ने। क्या देगा भाई? संधि देगा, समास देगा, उपसर्ग देगा, प्रत्यय देगा, वाक्य देगा, है ना, क्रिया देगा, साहित्य का पोर्शन देगा, और इसके अलावा क्या दे देगा, है ना। और अगर वो देने पे आ गया तो दो चार क्वेश्चन ऐसे दे देगा, फिर तो कोई नहीं कर पाएगा, है ना। या तो फिर जो नेट जेआरएफ कर रहा हो हिंदी से, उसके लिए ही थोड़ा कुछ आसान होगा। तो कहने का मतलब अगर बेसिक तैयारी कर रहे हो, अच्छी तैयारी करनी है, तो कम से कम एक बार किसी पे डेडिकेट तो हो जाओ। कोई वीडियो देखो तो फिर उसको पूरा देखो, तब आप उसका फाइनल एनालाइज कर पाओगे कि हमें यहाँ से क्या मिल रहा है। हम कोई अगर बुक सर्च करके लाए हैं, किसी बुक की पीडीएफ पढ़ा रहे हैं, तो मतलब ऐसा होगा कि हमने कम से कम सात आठ बुक्स देखी होंगी, तब हमने ऑब्जर्व किया होगा कि यार ये बुक्स हमें सबसे बेटर लगी, जिससे कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जा सकता नॉर्मली, है ना। दो चार की बात हम खुदा तो है नहीं, या तो हम एग्जामिनर नहीं है, लेकिन क्वेश्चंस आएँगे, क्वेश्चन इसके अलावा कहाँ से देगा भाई? अगर संधि आपके सिलेबस में है, समास है तो देगा, है ना। तो कहने का मतलब डेडिकेट होके, विश्वास करके किसी एक विषय पर आप अपना फोकस करिए, वो फोकस वो कंप्लीट कर लो क्लास, बात खत्म। अभी दिसंबर दिसंबर में आर ओ ए आर ओ का भी लगा है, अगस्त सितंबर में शायद पुलिस का भी सुनने को मिला है। तो पुलिस वाले बच्चे और आर ओ ए आर ओ वाले ये तो खास तौर से, क्योंकि तुम लोगों में हिंदी इंपॉर्टेंस है इसका, है ना। अब देखो देखो भाई, अव्ययी भाव समास की बात करें हम लोग। अव्ययी भाव समास में क्या होता है? प्रथम पद अव्यय होता है, यही हमने बताया था, जब इसमें अव्यय दिया गया हो तो उसी को हम अव्ययी भाव कह देते हैं। अव्यय का मतलब समझते हो ना ना समझ पाए हो अव्यय क्या है तो अव्यय की क्लास देख लेना, शायद दसवीं या ग्यारहवीं क्लास रही होगी अव्यय की, ठीक? और देख लेना अव्यय वाली क्लास। तो अव्यय बेटा उपसर्ग, ये सारी चीजें अव्यय में आ जाती हैं, ना व्ययम इति अव्ययम, ये हमने बताया था, जिस जो जैसे हों वैसे ही प्रयुक्त किए जाएं, है ना? उनका कर्ता, क्रिया, लिंग, वचन, कारक आदि पर आदि के हिसाब से कोई भी प्रभाव ना पड़े, दैट इज अव्यय। वो हमारे क्या होते हैं? अव्यय कहलाते हैं। ना व्ययम इति अव्यया। सदृशम त्रिषु लिंगेषु सर्वासु चा विभक्तिषु और वचनेषु चा सर्वेषु यन्नवेति तदव्ययम। यही बोला गया संस्कृत में कि जो सभी विभक्तियों में समान रहे, सभी वचनों में समान रहे, सभी लिंग में समान रहे, जिनका व्यय ना हो, यन्नवेति तदव्ययम, जिनका व्यय ना हो वही क्या कहलाते हैं? अव्यय कहलाते हैं। बात समझ में आई? तो बेटा इसका देखो पहला पद उपसर्ग होता है, क्योंकि उपसर्ग भी हमारे किसके अंतर्गत आते हैं? अव्यय के अंतर्गत आते हैं। तो पहला पद क्या हो जाएगा? उपसर्ग हो जाएगा। उपसर्ग तो पता ही होगा, संस्कृत में बाईस उपसर्ग हैं। प्रा, देखो अब यहां समझ ही लो यार, बिना समझाए फिर अच्छा नहीं लगेगा। उपसर्ग कितने हैं? बाईस उपसर्ग हैं। कि कहां पे? संस्कृत में। कुछ हिंदी के उपसर्ग हो जाएंगे बाद में, ठीक। अब उपसर्ग हमारे बाईस हैं, कौन से? प्रा, प्रति, अति, परा, सु, अप, उद, सम, अभि, नी, अव, निस, निर, दुस, दुर, वी, आंग, आदि। देख लो, गिन लो, और बाकी जो घटे बढ़े तो देख लेना। देखो बाईस उपसर्ग हैं कुल मिला के, समझ रहे हो ना? क्या डॉक्टर वाली लैंग्वेज लिख गई क्या? <laughs> देखो प्रा प्रति अति परासु अपुस समभि नी अवनिस निर दुस दुर वी आंग अधि अपि। तो ये जितने भी हैं ये हमारे क्या कहलाते हैं? उपसर्ग कहलाते हैं, ठीक। तो बेटा उपसर्ग पहले तो ऐसे समझ लो, क्वेश्चन सपोज दैट तुम ऐसे पढ़ते रहोगे, रोज सुनते रहोगे, अब कहीं वहां पर क्वेश्चन है आ गया, निम्नलिखित में से उपसर्ग है या निम्नलिखित में से कौन अव्यय है, और दे दिया, उप दे दिया, अनु दे दिया, अव दे दिया, और एक कोई दूसरा और दे दिया, तो कम से कम पता तो रहेगा कि यार सर ने बताया था कि उपसर्ग भी अव्यय के अंतर्गत आते हैं और अव्यय के अंतर्गत आते हैं तो फिर ये हमारे अव्यय होंगे, है ना। तो कहने का मतलब क्लासेस जब आप, जैसे हम लोग भी ऑफलाइन पढ़ते हैं या ऑनलाइन पढ़ते तो कम से कम एक क्लास पूरी पूरी देखते हैं, जिससे क्या होता है कि यार ये समझ में आ जाता है कि हाँ यार कुछ भी बात कभी कभी पेपर टाइम क्लिक कर जाती है कि हाँ यहाँ पर ये चीज़ वो बोला करते थे या बताया करते थे। देखो समास का पहला पद उपसर्ग होता है, एक ही शब्द की आवृत्ति होती है, वहां पर हम अव्ययी भाव समास मानते हैं। इस आधार पर दो भेद हो गए, एक तो अव्यय पूद अव्यय पद पूर्व, सॉरी, अव्यय पद पूर्व और एक नाम पद पूर्व, है ना? तो अव्यय पद पूर्व में क्या होता है, जब आ, देखो अव्यय पद पूर्व मतलब पद के पहले पूर्व में क्या हो, अव्यय हो। किसके? अव्यय पद पूर्व का मतलब हुआ कि जब अव्यय पहला पद जो हो वो अव्यय उपसर्ग हो। देखो जैसे यथाक्रम, यथा, ठीक, यथार्थ, पर, परोक्ष, पर लग गया उपसर्ग, भरशक तो भर उपसर्ग लग गया। आप कह देना कि सर भर आपने नहीं बताया क्योंकि ये हमारे संस्कृत के उपसर्ग नहीं है, ये हमारे किसके हैं, हिंदी के उपसर्ग हैं, कुछ उर्दू के उपसर्ग हैं, कुछ आगत उपसर्ग हैं, कुछ हम लोगों ने जो अन्य भाषाओं से ग्रहण किए। तो कहे तो सारे उपसर्ग जाएंगे ना। संस्कृत की केवल बात करें तो there are only twenty two उपसर्गास। केवल अगर संस्कृत व्याकरण की बात करें तो केवल और केवल 22 ही उपसर्ग हैं। लेकिन हिंदी ने कहा तुम भी आ जाओ, तुम भी आ जाओ, वहां सब समेट वमेट के हम अपना एक भाषा बन गए। तो कहने का मतलब अगर बाईस, उन बाईस के अतिरिक्त भी कोई उपसर्ग है तो वो भी समझ लो, है ना। ये भर उपसर्ग हो गया, यथ हो गया, यथा हो गया, निर्भय, निर्भय यहाँ पर संस्कृत का उपसर्ग लगा है, निर, आजन्म यहाँ आंग उपसर्ग लगा है, ठीक, आजन्म तो आंग उपसर्ग लगा है, इंगा की हलंतम से संज्ञा तस्य लोपा से लोप हो जाएगा, सिर्फ आ बनेगा, जन्मा से जन्म, जन्म हो जाएगा आजन्म, आजन्मा। तो बेटा ये आपका क्या हो जाएगा, यहां पर सिंपल सा इतना समझो कि जहां पर आपके स्टार्टिंग में क्या दिया गया हो, क्या दिया गया हो बोलो, हाँ उपसर्ग दिया गया हो, तो वो हमारे क्या कहलाएंगे, अव्ययी भाव समास। सिंपल सी बात खत्म, है ना। अब देखो नाम पद पूर्व में क्या होगा, पहला पद उपसर्ग ना होकर कुछ और होता है, संज्ञा होगा, सर्वनाम होगा, विशेषण होगा। परंतु यहां ये शब्द अव्यय के रूप में ही प्रयुक्त होते हैं, होंगे संज्ञा होंगे, सर्वनाम होंगे, विशेषण होंगे, मतलब अब उपसर्ग नहीं होगा और कुछ होगा, संज्ञा सर्वनाम विशेषण, लेकिन वो प्रयुक्त किस तरह हो रहा होगा, अव्यय की तरह। मतलब अब देख लो, एग्जाम्पल देख लो, अव्यय की तरह प्रयोग होगा तो देखो इनके रूप में परिवर्तन नहीं होता। अव्यय की बेटा सबसे एक अच्छी परिभाषा ये भी है, कभी पढ़ना, कभी याद आए तो याद रखना। एतेषाम शब्दानाम रूपाणि नैव चलन्ति, एतेषाम स्वरूप परिवर्तनम चापि नैव भवति। मतलब क्या हुआ, एतेषाम शब्दानाम रूपाणि नैव चलन्ति, एतेषाम स्वरूप परिवर्तनम चापि नैव भवति। ना तो इनमें के शब्दों का रूप चले और ना इनके शब्दों का कोई परिवर्तन हो। समझ गए ना।
तो संस्कृत बीच बीच में इसलिए बीच में बता देते हैं क्योंकि यार समास, संधि ये पढ़ने के लिए अगर संस्कृत का सहारा ना लो ना तो मुझे तो अधूरा अधूरा लगता है। क्यों? क्योंकि आए तो वहीं से हैं, नियम वहीं से बने हैं, कुछ अपना तो है नहीं हिंदी का। नियम अगर वहीं संस्कृत से बने हैं तो फिर हम संस्कृत को ही रखें ना, मतलब संस्कृत से ही पढ़ें, उसके नियम पढ़ें। हम प्योर संस्कृत से ही ना पढ़ें। जो बच्चे यहाँ पर आ, हिंदी ही कष्ट में पढ़ रहे हैं तो उनके लिए हम ये नहीं कहते कि तुम संस्कृत पढ़ो, लेकिन अब जो नियम है भाई वो तो बताने पड़ेंगे। अब वो संस्कृत में अगर बता दिया गया संख्यावाची दिगु, तो वही आपको हिंदी बता देती है कि जिसके आगे संख्या आ जाए वही दिगु है। तो बात यह है कि जहाँ से वो नियम आया, जहाँ से वो चीज़ें बनी, उसको समझो एक बार। जैसे देखो इसके, हाँ इसके एग्जाम्पल देख लेना, नाम पद, ये देखो जो इसका एग्जाम्पल है नाम पद पूर्व, ये बेटा नाम पद पूर्व, ये टाइप है आपका अव्ययी भाव समास, मतलब ये हैं सब अव्ययी भाव समास ही। आवाज आ रही है ना क्लियर? देखो एकाएक, बीचों बीच, रातों रात, पल पल, प्रत्यक्ष, प्रतिधन अक्ष, ठीक, प्रति अक्ष, आंख के सामने, आंखों के आगे, प्रत्यक्ष है ना, प्रतिधन अक्ष बोलते हैं ना, प्रत्यक्ष को प्रमाण की आवश्यकता नहीं होती। तो अजानुबाहु, बेचैन, देखो यहां पर बे लगा है, बे क्या है? उपसर्ग है, है ना, बे उपसर्ग है उर्दू का, बेचैन, बिना चैन के, बोले आज तो बड़ी बेचैनी है, मतलब आज चैन नहीं हो रही है, है ना। तो प्रतिपल, पल पल, है ना, प्रतिपल, प्रतिफल, बेशर्म, यथासंभव, यहां तो सब लगे हैं देखो, हाथों हाथ, दिनों दिन, बारंबार, गांव गांव, आमरण, आपाद मस्तक, पाद से लेकर मस्तक तक। पाद माने होता है बेटा पैर, पैर से लेकर मस्तक का मतलब तो समझते होगे, इतनी तो यार हिंदी आती होएगी, है ना। तो ये समझ में आ गया बेगम। अच्छा सुनो, बेगम जो शब्द है ना, बेगम में कोई पूछ ले कौन सा समास है, बताओ बेगम में। बेगम, बेगम कैसा शब्द है? तो देखो बेगम में, वो बेगम वो वाली बेगम ना बना देना। <laughs> देखो चलो समझी लो, यथासंभव अभी आपने पढ़ा, यथार्थ, अव्ययी भाव समास, बेगम कौन सी वाली बेगम? बिना गम के, है ना, बेगम का मतलब बिना गम के। प्रतिहिंसा, कानों कान, घड़ी घड़ी, धीरे धीरे, फूटम फूट, मरणोपरांत, यथायोग्य, बेसुध, भागम भाग, गली गली, चेहरे चेहरे, लूटम लूट, दिनम दिनम, प्रति प्रतिदिनम, ये भी तो आपने पढ़ा होगा।
दिनम दिनम प्रति प्रति उपसर्ग लगा है, आगे आ जाएगा प्रतिदिनम। इनका द्वित्व का ए, एक बचता है, प्रतिदिन हो गया, नप, नपुंसकलिंग में बना दिया तो प्रतिदिन बन गया। देखो बेटा, जब आप समास पढ़ते हो तो समास में बहुत से लोग जब विग्रह जो पढ़ते हैं उनको क्लियर हो जाती हैं चीजें, ठीक। तो विग्रह पढ़ना चाहिए, विग्रह, लेकिन अब अब आप लोग विग्रह विग्रह में ना हर्जो, ये देख लो कि यहाँ पर जो आ, कुछ शब्द हैं इनको देख लो कि भैया यहाँ पर हमारा क्या हो जाएगा, अव्ययी भाव समास हो जाएगा, ठीक। अव्ययी भाव हो गया। आगे चलते हैं, लूटम लूट में कोई पूछ ले तो कौन सा समास हो जाएगा? हाँ, अव्ययी भाव समास। भागम भाग, बेसुध, बेगम, बेगम बिना गम के होती है, ठीक है। बेगम, किसी की बेगम है, क्या है बेगम, क्यों बोला गया उसको? क्योंकि वो उस वो बिना गम के है, है ना। अपने गम उसने किसको दे दिए? चलो समझदार के लिए सारा काफी। देखो बिना गम के जो बेगम है, तो बेटा ये बेगम का अर्थ समझ लो, यहाँ पर बेगम का अर्थ वो पत्नी वाला नहीं हुआ, ठीक। बेगम का मतलब बिना गम के। अच्छा भाई आगे चलें, समझते रहा करो यार, इतना सीरियस ना पढ़ो, ठीक। हिंदी है, कोई आप लोग अरेबिक नहीं पढ़ रहे हो, ठीक है ना, या संस्कृत नहीं पढ़ रहे हो जो इतना रुआसे रुआसे हो, है ना। वैसे संस्कृत बड़ा इंटरेस्टेड सब्जेक्ट है, जो संस्कृत वाले बच्चे हैं ना, एक बार संस्कृत जरूर पढ़ना, ठीक। अच्छा देखो भैया, तत्पुरुष समास, जिस समास का दूसरा पद प्रायण उत्तर पद प्रधाना है ना, यही तो बोला था, प्रायण उत्तर पद प्रधाना तत्पुरुषा, जहां पर दूसरा पद प्रधान हो, प्रधान का मतलब मुख्य हो, मेन हो, है ना, वो सचिव वाला, वो पंचायत वाला प्रधान नहीं, ठीक। हाँ, तो जिस समास का दूसरा पद उत्तर पद प्रधान हो, तभी इसके लिए बेटा बोल दिया जाता है प्रायण उत्तर पद प्रधान तत्पुरुषः, ठीक। और तुम्हें ऐसे बना के लिखना है, ऐसे कर दो, एक ही में लिख दो, हटाओ, बार बार काहे लिखो, प्रायण उत्तर पद प्रधान से तत्पुरुषा। अब होगा क्या कि यहां पर भैया सीधा पूछ लिया, अगर उत्तर पद किसका प्रधान होता है तो तत्पुरुष का होता है। आगे देखो, इस समास में क्या करते हैं, सिंपल सा कारक विभक्तियों का लोप होता है, लेकिन होता है कारक विभक्तियों का लोप हो जाता है, लेकिन जब अर्थ निकालेंगे तो कारक विभक्तियों का अर्थ निकलेगा भी, अर्थ तो नहीं चला जाएगा कहीं, है ना। राजपुत्र है तो राजा का पुत्र ही कहा जाएगा, नहीं कहा जाएगा, बताओ। हाँ, तो जैसे देखो गगनचुंबी, गगनचुंबी बोल दिया गया, लेकिन गगनचुंबी किसको बोला गया? गगन को चूमने वाले को, है ना। जो गगन को चूम ले ऐसा गगनचुंबी, सर्वज्ञ जो सब कुछ जानता हो, प्राप्तोदक, उदक को प्राप्त, जल को प्राप्त, लोकप्रिय, लोक को प्रिय, जो जगत को प्रिय हो, संसार को प्रिय हो, ऐसे को हम लोकप्रिय बोलेंगे, है ना। तो लोकप्रिय में बेटा क्या हो गया, लोक को प्रिय। अब यहां पर कारक की विभक्ति तो निकली।
लोक को, जनता को प्रिय, जनता प्रिय, है ना? तो लोक को, संसार को जो प्रिय है, वही तो अर्थ निकला। तो यहाँ पर विभक्तियाँ तो लगी हैं, को विभक्ति लग गई, लेकिन हमने विभक्तियों को हटा दिया। लोप कर दिया, संक्षेपीकरण कर रहे हैं ना तो हमने लोकप्रिय कर दिया तो यहाँ पर तत्पुरुष समास हो जाएगा। ठीक, शरणागत। अच्छा देखो बच्चा, समझने में दिक्कत इसलिए आ जाती होगी क्योंकि तुम लोगों को लगा होगा कि जैसे देखो गगनचुंबी है ना, तो गगन को चूमने वाला, अब किसको चूमने वाला? गगन को चूमने वाला। तो यहाँ तुम लोग ऐसे समझा करो, उत्तर पद प्रधान होता है, प्रथम पद प्रधान होता है, पूर्व पद। बेटा प्रधान और इसकी ना, इसकी कॉन्सेप्ट तुम लोग नहीं समझ पाओगे। हम तुम्हें एक एग्जैक्ट बात बता रहे हैं, किसी से भी पूछ लेना, कोई भी हो। तुम लोग कौन प्रधान है, कौन अप्रधान है, कौन मुख्य है, कौन गौड़ है, तुम लोग नहीं समझ पाओगे। हाँ समझ लोगे अगर तुम विग्रह करना जान गए, ठीक है। अगर सोचोगे हम दस क्लासेस पढ़ के और हम समझ जाएँ ये प्रधान वो प्रधान, नहीं समझ पाओगे जब तक तुम विग्रह करना नहीं सीखोगे। जो बच्चे हिंदी से हिंदी से नेट जेआरएफ हैं या जो बच्चे संस्कृत में समास वगैरह पे काम किए हैं या संस्कृत से जो नेट जेआरएफ हैं, उनका देखना वो क्या है, वो व्याकरण पढ़ते हैं घुस के, है ना। समास वो ये नहीं पढ़ते, समास का विग्रह पढ़ते हैं। दो प्रकार से होता है विग्रह, एक लौकिक विग्रह और एक अलौकिक विग्रह, दो प्रकार से होता है, है ना। राम राजा का, दशरथ का पुत्र, दशरथ पुत्र, इसका जब हम लौकिक करेंगे तो दशरथस्य पुत्रः, दशरथस्य पुत्रः, और बेटा जब अलौकिक करेंगे ना तो क्या आ जाएगा? दशरथ गस पुत्र सु। लो, आधे लोगों को ये समझे भी नहीं आएगा दशरथ गस पुत्र सु ये है क्या, ये कौन सी भाषा बोल रहे हैं, है ना। तो ये हो गया अलौकिक विग्रह। मतलब जब दोनों प्रकार के विग्रह लोग पढ़ते हैं तब समझ पाते हैं अब कौन प्रधान है, कौन अप्रधान है, है ना। तो यहाँ पर ऐसे समझो सिंपल सा, अगर प्रश्न पूछ ले कि उत्तर पद किसमें प्रधान है तो इतना बता देना कि भैया तत्पुरुष है, इसके लिए याद रखो, ठीक। प्राप्तोदक, लोकप्रिय, शरणागत, शरण को आया हुआ, यार सिंपल सा अर्थ निकाल लेना, समझ में आ जाएगा। शरण को आया हुआ है ना, ग्रामगता गाँव को गया हुआ, लोकार्पण लोक को अर्पण, कर्मोन्मुख कर्म को उन्मुख, संकटापन्न संकट को प्राप्त या संकट को प्राप्त आपन्न, ऐसे करके बेटा जो अर्थ निकले का की को के लिए का, है ना, के द्वारा, के लिए, से अलग होने पर जो भी ये वाले अर्थ निकले ये सभी आपके तत्पुरुष में आ जाएँगे। जैसे देखो, जैसे ये देखो आगे आपका ग्रंथकार, जैसे ये क्या आ गया? ग्रंथकार। यहाँ समझे? ग्रंथकार। ग्रंथकार मतलब ग्रंथ को रचने वाला, ग्रंथ को करने वाला, ग्रंथ को बनाने वाला, वो ग्रंथकार हो गया। को तो का, की, के, को, देखो ये सब आएँगे। को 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 को, है ना? के द्वारा, से से से, मतलब यार जो कारक और विभक्तियाँ आप लोग पढ़ते हो उनका सबका प्रयोग इसमें हो रहा होगा। किसमें? तत्पुरुष में। कंफ्यूज तो नहीं रहोगे ना? तत्पुरुष में क्या होगा? जब हम इसका अर्थ निकालेंगे तो जहाँ पर भी हमें कारक और विभक्तियों के विभक्तियों के चिन्ह निकलें, अर्थ दिखे, वहाँ पर हमारा तत्पुरुष समास हो जाएगा। सबसे सिंपल है टॉपिक समास का। कहीं पर भी देखो चट्ट से आंसर लगा दो। जहीं जहाँ लिखा है भयाकुल, भयाकुल आपने देखा, अर्थ निकाला, भयाकुल कौन होगा? भय से आकुल से लगा है यार, क्या बताया गया था? तत्पुरुष बताया गया था, क्योंकि विभक्ति चिन्ह इसमें निकल रहा है, है ना? भय से आकुल, मदांध, मद से अंध, मद से अंधा, शोक से आकुल, शोकाकुल, है ना? तो बेटा ये सब चीजें, हाँ देखो सारी पीडीएफ के एग्जाम्पल्स जो जो मेन है हम समझाए दे रहे हैं, बाकी एक बार ये कर लेना काम, बार बार कहना अच्छा नहीं लगता, है ना? समझदार के लिए इशारा काफी। AD SMART CLASSES, ये बेटा तुम्हारा क्या है, वो क्या करके ऐसे चिन्ह बन के आता है, टेलीग्राम चैनल है ना? इसको बेटा लाइव वो कर दो, ज्वाइन कर लो, तो कम से कम ये बुक वैसे नहीं पाओगे, है ना? इसकी पीडीएफ कम से कम पा जाओ, है ना? तो पीडीएफ पा जाओ तो तुम्हारा ये जितने भी को ये वाले हैं, हिंदी तो यार गारंटी है कि तुम्हारा लगभग सही हो जाएगा। अच्छा देखो भाई, देख लो यहाँ पर, अकाल पीड़ित, अकाल से पीड़ित, ठीक। गुरुदत्त, गुरु के द्वारा दिया गया, गुरु के द्वारा प्रदत्त, गुरु के द्वारा दत्त, गुरुदत्त, है ना? तो देखो के द्वारा, अब देखो आनंदमय, देख लो अपना नाम हमें लाना होता है, इस वजह से इसको और बता दिया, आनंदमय। अगर प्रश्न आ जाए आनंदमय, आनंद मतलब क्या हुआ? आनंद से मय, मय मतलब युक्त, है ना? आनंद से युक्त, बोले वातावरण बड़ा आनंदमय है, मतलब क्या हुआ कि वातावरण बड़ा आनंद से युक्त है, है ना? तो अब आनंद से युक्त है तो से लगा है ना विभक्ति, तो सिंपल सा तुम्हें देखना है आनंद से युक्त, है ना, आनंद से मय, आनंद से युक्त, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा बेटा, तत्पुरुष समास ही हो जाएगा। आशा करते हैं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
और नहीं आया हो तो बिना शर्म लाज किए। देखो, जिसने करी शर्म वो भाई साहब आज तक पढ़ नहीं पाया, समझ रहे हो ना? क्योंकि हम ही विद्वान तो फिर बात ही अलग है है ना? जो अगर <clears throat> नहीं समझ में आ रहा है तो कमेंट कर दीजिएगा। लाइव क्लासेस अगर हम लोग चलाएँगे तो अब तो आप लोग फ्री हो, डायरेक्ट कर सकते हो, लेकिन लाइक अगर वैसे अभी पूछना है तो कमेंट कर देना। अगर समय मिलता है तो कल की क्लास में बता देंगे, उसी समय मिलता है तो उसी समय बता देंगे। ठीक? हस्तलिखित, हाथ के द्वारा लिखित, अब तो हमारी समझ से ये समझ में आ जाएगा। दोषपूर्ण, दोष से पूर्ण, मोहांध, प्रतीक्षा, तो इतना समझ लो जब इसको तोड़ के पढ़ोगे तो विभक्ति चिन्ह ज़रूर से ज़रूर निकलेगा। समझ में आया? जैसे देखो, अब आप गजानन पढ़ो। अब गजानन को जब तोड़ के पढ़ोगे तो यार गजानन में ये कुछ नहीं निकलेगा, विभक्ति चिन्ह नहीं आएँगे। गज के मुख के जैसा है जो गजानन। गजाननम भूत गणादि सेवितम कपित्थ जम्बू फलचारु भक्षणम वास्तुतम शोक विनाशकारकम नमामि विघ्नेश्वर पद पंकजम। ठीक? तो नमामि विघ्नेश्वर पद पंकजम, अब ये जितने भी शब्द प्रयुक्त किए गए, ये श्री गणेश के लिए प्रयुक्त किए गए। तो यहाँ पर विभक्ति विभक्ति नहीं आ रही है, लेकिन ऐसे देख लो, इनमें देख लो, कार्य मुक्त, कार्य से मुक्त, धन रहित, धन से रहित, मोह से अंधा, प्रतीक्षा से आतुर, रत्न जड़ित, रत्नों से जड़ित, है ना? रत्न से जड़ित तो रत्न रत्न से जड़ित है तो भैया यहाँ पर क्या हो जाएगा बताओ? तो यहाँ सब में तत्पुरुष समास हो जाएगा। हमें आशा है कि तुम लोगों को तत्पुरुष समझ में आ जाएगा आ, आ गया होगा। आगे चलते हैं ठीक? ऐसे देखो इनमें सब में हो गए। रसोई का घर डाक के लिए गाड़ी सत्याग्रह सत्य के लिए आग्रह पुस्तकों के लिए आलय पुस्तकालय पुस्तकालय में संधि कौन सी है बताना? देवार्पण में कौन सी संधि है? बताते जाओ। देवार्पण इसका विच्छेद करो। देवधनर्पण। संधि कौन सी हुई? आ है आ है, मिलके बड़ा आ बन गया। दीर्घ संधि तो हो रही है। क्या हो रहा है? दीर्घ संधि हो रही है, ठीक? चलो आगे चलते हैं। आगे चले। देखो भाई, आशातीत, आशा से अतीत, जाति भ्रष्ट, जाति से भ्रष्ट, ज्ञान शून्य, ज्ञान से शून्य, जन्म से अंधा जन्मांध, सेवा से निवृत्त, सेवा निवृत्त। चलो भैया, चर्म का रोग, चर्म रोग, ये देखो यहाँ संबंध तत्पुरुष। जो भी भक्ति लगी हो वही उसका हो जाएगा वही तत्पुरुष। जैसे चतुर्थी लगी है तो संप्रदान तत्पुरुष, पंचमी लगी है तो अपादान तत्पुरुष, षष्ठी लगी है तो संबंध तत्पुरुष, सप्तमी लगी है तो अधिकरण तत्पुरुष। ठीक, इसमें कोई नई चीज़ नहीं है कि यार ये क्या लिख गया, है ना?
देखो अच्छा हमारी समझ से यार तुम लोगों को ये सब आ रहा होगा, बाकी देख लो, तुम लोग खुद इतने होशियार हो, है ना? हिंदी विंदी पढ़ने वाली चीज़ थोड़ी ना है, देखो पढ़ने वाला सिर्फ़ संस्कृत है, ठीक? संस्कृत पढ़ा करो सारे लोग। देखो हिंदी में देख लो, विद्यादान, विद्या का दान, विद्या का दान देने वाली देवी सरस्वती, है ना, विद्या की देवी सरस्वती। अच्छा सुनो, अब यहाँ पर विद्यादान समझ रहे हैं, अब यहाँ पर विद्या देवी लिखा हो तो क्या हो जाएगा? विद्या देवी लिखा है तो क्या हो जाएगा? विद्या देवी अगर कोनो का नाम है, बगल में बैठा है विद्या देवी, तो वो की उनकी बात नहीं हो रही। विद्या देवी मतलब विद्या की देवी, और विद्या की देवी कौन? सरस्वती। तो यहाँ विद्या की देवी में क्या हो जाएगा बेटा? यहाँ तत्पुरुष हो जाएगा। कौन सा तत्पुरुष हो जाएगा? संबंध तत्पुरुष हो जाएगा। बात क्लियर हुई? आगे चलें। हाँ, विद्या देवी में आपका बहुव्रीहि भी हो सकता है। अब वो क्वेश्चन फंस जाते हैं जब ऑप्शन पे, ठीक। तो यहाँ पर बेटा देख लो, अब आगे चलते हैं। नई तत्पुरुष देख लो, आ गया, देखो आ गई अपनी भाषा, बिना इसके अधूरा है समास। क्या लिखा है? संस्कृत में निषेध आदि के अर्थ में नई तत्पुरुष का प्रयोग होता है। जहाँ निषेध दिखाया जाए वहाँ पर किसका प्रयोग होगा? नहीं, ठीक। <laughs> किसका प्रयोग होगा? नहीं। अब भैया देखो, जो इया है उसकी हलंत्यम सहित संज्ञा करके तस्य लोपा से लोप कर दो, क्या बचा? ना बचा केवल, है ना, ना बचा। अब तुम समझो, अगर तुम संस्कृत से समझना चाहते हो तो समझो, समझो तुम्हारे लिए छूट। क्या? नहीं तत्पुरुष में सिंपल सा देखो, नहीं इया की हलंत्यम से संज्ञा तस्य लोपा से लोप, तो ऐसे हटा दो, केवल ना बचा। अब इसका विग्रह देख लो भाई साहब, सब में तुम्हें ना मिलेगा और कुछ भी नहीं मिल रहा। तो किसके लिए आसान? जब विग्रह देख लेंगे, ना आस्तिक नास्तिक, है ना, ना ज्ञान अज्ञान, ना न्याय अन्याय, ना लगा है कि नहीं लगा, और कुछ भी चेंज नहीं हुआ। नहीं तत्पुरुष में इया तो वैसे भी हट जाएगी, केवल ना बचेगा। देख लो सब में ना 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 दिख रहा है, सब में ना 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 दिख रहा है। अब यहाँ तुम अन लगा दो, अन लगा दो, ना ना लगा दो, अन लगा दो, आ लगा दो, वो अलग की बात है, वो तो तुम शब्द बनाने के लिए फ्री हो, स्वतंत्र हो, परतंत्र नहीं हो, ठीक। लेकिन ना न्याय अन्याय, ना खंड अखंड, ना पसंद तो ना पसंद, ना पसंद तो ना पसंद, लो ना पसंद ना पसंद, ना पढ़ अनपढ़, ना टूट अटूट, अकारण न कारण, न कारण अकारण, है ना। तो यहाँ पर बेटा हमारा नई तत्पुरुष हो जाएगा। भेद आ जाए तत्पुरुष के तो तत्पुरुष का आपका नहीं तत्पुरुष हो जाएगा भेद। बताओ, यहाँ तक तो यार मजे से पढ़ रहे हो तुम लोग, कोई नया नहीं मिला है ना, कुछ नई चीज नहीं मिली, बताओ।
अब आ जाते हैं दिगु। दिगु में जल्दी से देख लो, संख्यावाची दिगु। लिखो जल्दी से सब लोग। इसको एक बार दस बार बोल लिया करो, संख्यावाची दिगु। बोलो दस बार। बोल बोल के देखो, संख्यावाची दिगु संख्यावाची दिगु। संस्कृत में बोलोगे ना दस बार तो जब तुम वहाँ कहीं पर भी बोलोगे, संख्यावाची केवल बोलोगे, दिगु अपने आप निकलेगा। अगर ना भी मुँह से निकल पाए तो माइंड में निकल आएगा। क्या? संख्यावाची दिगु। प्राण पूर्व पद प्रधाना अव्ययी भाव। प्राण पूर्व पद प्रधाना कहोगे नहीं कि अव्ययी भावा सीधा कहेगा, रुको भैया, हमको भी निकलने दो। <laughs> क्या करने दो? हमको भी निकलने दो, है ना? तो प्रायण पूर्व पद प्रधाना अव्ययी भाव, प्रायण उत्तर पद प्रधाना तत्पुरुषा, है ना? प्रायण उभव पद प्रधाना क्या हो जाएगा? क्या हो जाएगा? द्वंद्व हो जाएगा और क्या हो जाएगा? प्रायण अन्य पद प्रधाना क्या हो जाएगा? जिसमें अन्य पद की प्रधानता हो, वो हमारा क्या हो जाएगा? अब तुम लोग बताओ यार, वो उभरी हो जाएगा फिर वो, है ना? चलो, देख लो भैया। देखो, जिस समास का पहला पद संख्यावाची होता है, लो वही तो कह दिया, संख्यावाची दिगु। जिस समास का पहला पद संख्यावाची होता है, वो क्या कहलाता है? उसे दिगु समास कहते हैं। देखो, इसमें एक से लेकर दस तक तथा बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार आदि संख्याएँ आती हैं। अब इनके अगर मध्य में जो संख्या और आ रही है, जैसे देखो, यही तो समझने वाली चीज़ है। देखो, अगर ये डायरेक्ट बीस, तीस, चालीस ऐसे की संख्या में है तो यहाँ दिगु होगा। अब कह दो पच्चीस है तो पच्चीस में नहीं होगा। छब्बीस है, छब्बीस में नहीं होगा। बारह सौ में हो जाएगा, लेकिन अगर कहीं तो ग्यारह सौ पंचानवे है तो नहीं होगा। समझ रहे हो ना? तो अब नहीं, जैसे हज़ार है, दो हज़ार है, तीन हज़ार है, इनमें तो हो जाएगा, लेकिन अगर कहीं दो ग्यारह सौ है, तेरह सौ है, इनमें नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये हज़ार और सौ मिल के बन गए ना। अब यहाँ पर योग हो रहा है, योग हो रहा है तो बेटा द्वंद्व हो जाएगा। सिंपल सा है कॉन्सेप्ट, ज़्यादा तगड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है। बीस, तीस, चालीस मतलब ये मान के चलो नोटों की बात हो तो भाई साहब दिगु समास है, कहीं पर भी सिक्के पिक्के आ जाएँ या जोड़ गांठ हो जाए तो क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। समझ में आया? नोट की बात हो रही है बीस, तीस, चालीस, अब कोई कही दे चालीस की तो नोटें नहीं है। अरे तो नहीं है तो बेटा बीस बीस की दो नोटें तो ले लोगे, है ना? चलो अच्छा, अब ऐसे हज़ार दो हज़ार इनमें कंफ्यूज ना होना, दो सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, ठीक? तो अब पता चला तीन सौ पचास की बात हो रही है, तीन सौ सत्तर की बात हो रही है, तीन सौ पैंसठ की बात हो रही है, तो यहाँ पर आपका द्वंद्व हो जाएगा, ना कि दिगु होगा। तो हमारी समझ से समझ में आ गया होगा, जहाँ पर आपका संख्या दी गई हो, संख्यावाची दिगु, लेकिन कौन वाली संख्या?
कौन सी संख्या? नोट वाली, ठीक? चलो देखो भाई, एक से लेके नौ तक तो पूरा रहेगा, समझ रहे हो ना? एक से लेके नौ तक की तो कोई भी संख्या आ सकती है, एक के नौ तक के सिक्के काम करेंगे। देखो पंजाब पांच आबों, आब मतलब होता है नदियां, ठीक, यहाँ की भाषा नहीं है, हिंदी ने सब समेट लिया सारी जगह की भाषाएं। पांच आबों नदियों का समूह, चवन्नी चार आनों का समूह, सप्तऋषि सात ऋषियों का समूह। अरे ये देख लो ना यार, चौ सप्त पंच द्वि द्विगु, हाँ द्विगु, ये द्विगु नहीं है, ये द्विगु है, ऐसे लिखा जाएगा, द्वि और गु, ठीक। तो द्विगु क्या हो गया? दो गायों का समूह, ठीक। दोपहर, दोपहर, देखो ऐसे किया गया ना, दू दोपहर है ना, क्या बन गया? दू गो, है ना, <laughs> दोपहर, दू दू भी अच्छा लगता है, दू है ना, दो गो ऐसे करके बोलते हैं ना, दो। तो यहां पर क्या हो जाएगा? दोपहर, दोपहर। बिहारियों को बोलते देखा है, मतलब बिहारी अपने भाई, तो बिहारी लोग दो के क्या बोलते हैं, सुनना अच्छा तुम लोग, ठीक। अठन्नी आठ आनों का समूह, अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, तो भैया अष्ट सिद्धि, अष्ट सिद्धि में क्या हो जाएगा? आठ सिद्धियों का समूह, अष्ट सिद्धि, नव निधि, नव निधि है ना, निधि नहीं होता, निधि होता है, तो अपना भी निधि निधि बोल रहे हैं ना। अष्ट सिद्धि नौ निधि के दाता, असवरदीन जानकी माता। चलो भैया ले लो तुम लोग वीवर, है ना। देखो भैया इतने अच्छे अच्छे एग्जाम्पल हैं यार, मिलेंगे नहीं। दर्जन बारह का समूह, छत्तीसगढ़, ये देखो छत्तीसगढ़ क्या है? राज्य है। कैसा राज्य है भाई साहब? नक्सलवादी राज्य है, है ना। राजधानी क्या है? रायपुर, है ना, नया रायपुर, राजधानी रायपुर है इसकी। तो भैया छत्तीसगढ़ क्या है? छत्तीसगढ़ों का समूह। तो भैया जहां छत्तीसगढ़ों का समूह है वो छत्तीसगढ़ हो गया। षड ऋतु, पचरंगा, दुपट्टा, ले दुपट्टा, तो भैया दुपट्टा कैसा हो गया? दुपट्टा, जिसमें दो पट्टे हों, एक पट्टा इधर एक पट्टा उधर, दो पट्टा। त्रिमूर्ति, तीन मूर्तियों का समूह। तो यार कहने का मतलब भैया जहां पर भी बच्चों क्या हो, संख्यावाची शब्द हो, केवल नदी को छोड़ के, स्टार्टिंग में हमने बताया था ना, केवल नदी को छोड़ के, तो बाकी क्या हो जाएगा? द्विगु समास हो जाएगा। एक बार जल्दी से इसके वो देख लो, तब तक थोड़ा पानी पी लें हम, है ना। एक तक एक ये देख लो इसका बेटा तुम लोग, इसका वो देख लो, क्या बोलते हैं, इसके सारे एग्जाम्पल देख लो।
हाँ एग्ज़ाम्पल देखो यहाँ पर। रुपया देखो, रुपया भी है, देखो कितना बढ़िया एग्ज़ाम्पल है। रुपया, लगेगा कि यार ये तो तुम्हारा हो ही नहीं सकता। कर लो तब तक पानी पी लें हम। हाँ देख लिए इसके। चलो भाई, आगे देखते हैं हम लोग। बस बेटा मार लाए तुम लोग बिल्कुल कायदे से फतेह हासिल कर ली, फतेह मार ली एकदम, है ना? द्वंद्व में क्या होता है भैया? द्वंद्व में हमने बताया था, युग्म की जहाँ बात हो, है ना? योग की बात हो, देखो, जब दोनों ही पद प्रधान होते हैं, प्रधान मतलब मुख्य होते हैं, उभय पद प्रधाना, उभय पद प्रधान हाँ द्वंद्व, ठीक? हाँ द्वंद्व, क्या बोलते हैं इसको? द्वंद्व। चलो, बाकी तुम कुछ भी बोलो, उत्तर सही करके आना। इसका समास विग्रह करने पर और निकलता है, या तो या निकलता है, और मतलब प्लस, या मतलब प्लस, है ना? देखो, पच्चीस, वही शब्द आ गया। बीस होता तो भाई साहब कौन सी संख्या हो जाती? संख्यावाची दिगु हो जाता। पच्चीस है तो द्वंद्व। माता पिता, माता और पिता, शीतोष्ण, शीत और उष्ण, देखो और निकल रहा है। बात वही आ गई कि भैया जब विग्रह करते हैं, विग्रह करने पर तो बेटा जब विग्रह करना सीख जाओगे तो आ जाएगा। बाकी तुम अगर उतना टाइम नहीं भी है तो तुम इतना समझो ना कि जब हम उसका अर्थ निकालेंगे तो और निकलेगा, बात खत्म, है ना? ठीक, चलो सिंपल वे में समझो, इतना हार्ड नहीं है कुछ। समास समास तो सब बाएँ हाथ का तुम लोगों का खेल है है ना? देखो देखो भैया, ठंडा गरम, ठंडा और गरम, अठारह आठ और दस, है ना? दस आठ अठारह, ऐसे ही तो होता है। राधा कृष्ण, राधा और कृष्ण, हानि लाभ, हानि और लाभ जहाँ पर और निकल आए, मार दो, द्वंद्व समास लगा दो। चिट्ठी पत्री, चिट्ठी और पत्री ग्यारह, एक और दस, समझ रहे हो?
चलो आगे चलते हैं भाई। काम काज घर वर। घर वर का मतलब क्या हुआ? घर और वर, मेल मिलाप मेल मिलाप, हुक्का पानी, हुक्का और पानी, है ना? कहा सुनी, कहा और सुनी। तो ये सा दूध रोटी, दूध और रोटी, ऊँचा नीचा ऊँचा नीचा, काम काज, घर वर, मेल मिलाप, लूट मार, राधा कृष्ण, भाई बहन, पाला पोसा, गाय बैल, है ना? गाय बैल, देश विदेश, अन्न जल, आना जाना, आग पानी, लोटा डोरी। अरे कितनी बढ़िया कविता बन गई यार। सत्य असत्य सत्य असत्य, धर्माधर्म धर्म धर्म देखो धर्माधर्म में दो धर्म नहीं लिखे हैं, ये बात याद रखना। तो ज़्यादा दिमाग लगा के कही दो धर्म धर्म दो ही बार लिखा है। क्या लिखा है? धर्म और अधर्म। देखो यही तो गेम है। यहाँ पर आ है, यहाँ पर भी आ है, दोनों मिलके आ बन गया, दीर्घ संधि हो गई। दीर्घ संधि, आकाश वर्णे दीर्घा, बड़ा आ हो जाएगा। ऐसे लिख दो धर्म, आ, फिर धर्म, दोनों मिला के लिख दो, धर्मा धर्म। हाँ जो इसको पढ़ो, धर्म धर्म, दो बार धर्म नहीं है, जो कही दो यार लेखक बेवकूफ़ था, दो बार धर्म का लिख दिया, एक बार लिख देता है ना। तो धर्म अधर्म बेटा दो दो चीज़ें हैं। दो चीज़ें हैं, दो चीज़ें हैं ना। हाँ तो यहाँ पर दो धर्म, एक धर्म है और एक अधर्म है। दो दो गो चीज़ें हैं, है ना। चलो भैया, आगे चलो, कैसो समझ में आया यार तुम लोगों को। अब बेटा कर्मधारे में क्या होता है, देखो क्या हुआ, आज ओवर हो गया। ऐसा करते हैं यार, कर्मधारे और बहुब्री कल रखते हैं, है ना। डिटेल में समझ लेना कर्मधारे और बहुब्री, और इसके बाद आगे नेक्स्ट समझा देते हैं फिर, क्योंकि कर्मधारे और बहुब्री थोड़ा समझाएँगे तभी समझ पाओगे। कर्मधारय हो गया और आपका दिगु बचा है, देखो कर्मधारय और बहुब्री। बहुब्री में तो यार सिंपल सा, चलो देख ही लो, हटाओ बात खत्म। बहुब्री में क्या होता है, बहुब्री में सीधा आपका पर्यायवाची शब्द निकलते हैं, सिंपल सा पर्यायवाची देख लेना। जैसे देखो दसानन, वीणा पाणी, पीताम्बर, नीत्रिनेत्र, षडानन, लंबोदर, है ना, चतुरानन, चतुरानन, पंचानन, है ना। देखो चक्रपाणी, गजानन, दीर्घबाहु, गरुण वाहन, चंद्रमौली, चंद्रमौली संग, चंद्रमौली शंकराय, है ना, शंकर भगवान के लिए कहा गया, त्रिलोचन। तो देखो यार ये जितने भी गणेश, गण का है इस जो अर्थात गणेश, चंद्रधर, नीलकंठ, नीलकंठ, मृत्युंजय, शशिधर, है ना, रघुपति, रघुपति, रमापति, श्रीपति। तो बेटा ये सब क्या है, ये सब आपके किसके एग्जाम्पल हो गए, ये सब आपके बहुब्रीही के एग्जाम्पल हो गए, है ना। तो यहाँ पर ये समझ लो केवल एक बचा है, जरा सा देख लो, पाँच मिनट यार और देख लो, थोड़ी देर और बने रहो तुम लोग।
अपने नंबर के लिए एक मिनट बने रहो, अपने पेपर के लिए बने रहो। देखो, जहाँ पर पहला पद विशेषण हो और दूसरा पद विशेष हो, दूसरा तो विशेष होएगा ही, क्या क्यों नहीं होगा? जिस जब विशेषण होगा तो वो विशेषण किसकी विशेषता बताएगा? विशेषण हवा में तो विशेषता बता नहीं देगा। बताओ, तुम ही बताओ। अच्छा, विशेषण किसकी, किसी की विशेषता तो बताएगा। अब विशेषण किसकी विशेषता बताएगा? तो विशेषण अगर हमारी विशेषता बता रहा है तो हम विशेष से हो गए, विशेषण तुम्हारी विशेषता बता रहा है तो तुम विशेष से हो गए, विशेषण जिसकी विशेषता बताएगा वो विशेष से हो जाएगा। तो विशेषण जिसकी विशेषता बताए that is विशेष। तो भैया देखो, महान है जो ऋषि, तो ऋषि की महानता बताई जा रही है, महर्षि। युवा है जो नव, नव युवक है जो नव, नया है कोई, है ना, तो नवयुवक हो गया। अब भैया खुशबू, खुश, खुश मतलब अच्छी है, बू माने, बू माने स्मेल, तो भैया जिसकी स्मेल बहुत अच्छी है, जैसे गुलाब, है ना, हाँ कोनो गेंदा कही रहा है, ठीक, गेंदो अच्छा है। देखो चरम सीमा, चरम है जो सीमा, भव सागर, भव से सागर, है ना, भव रूपी सागर, सागर रूपी भव, है ना। देखो बेटा ये सब तुम्हारे सद्धर्म, सत है धर्म जो जिसका आधा आधा है, आधा है जो पका अधपका, है ना। तो यहाँ सब बदबू, बुरी है जो बू माने गंध, है ना, कृष्ण वज्रदे, क्रोधाग्नि, नीलात्पल, नीलोत्पल, सज्जन, बहुमूल्य, कुमति, महापुरुष, सज्जन, परमाणु, पीताम्बर। अब देखो पीताम्बर वहां पर भी देखा, पीताम्बर यहां पर भी देना, इसी में बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, कहते हैं सर पीताम्बर इसमें कर दिया, पीताम्बर उसमें कर दिया, और सब हमारा इधर उधर कर दिया, ऐसे तैसे हो गई, है ना। अरे यार जब होता क्या है, कोई ये कपड़ा है, <clears throat> देखो कोई हमारे पास ये कपड़ा है, ठीक है, कला हमारी बहुत अच्छी है, इंटर हमने कला से भी कर रखी है, क्या पन्ना बना जा रहा है किताब, इसको तुम लोग कपड़ा मानो, ठीक, क्या मानो इसको? कला की बेटा मार्कशीट कभी तुम लोगों को शो करेंगे, कला हमारी अच्छी है। देखो ये मान लो पीला है, ये कपड़ा है बेटा, इसको वो ना समझना, कागज ना समझना है, कला कला वाले ही समझ सकते हैं इसको, है ना, हिंदी संस्कृत वाले नहीं समझ सकते। अब ये अगर कपड़ा पीला है, क्या है, अगर ये कपड़ा पीला है भाई साहब, तो पीला है कपड़ा, है ना, पियर कपड़ा है ना, तो पीला कपड़ा हमारा कर्मधारय हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये कपड़े की विशेषता बता रहा है, कोई कपड़ा है वो पीला है, विशेषता किसकी बता रहा है? इस कपड़े की, कि कपड़ा पीला है, उसके तंतु पीले हैं, पियर कपड़ा है वो। लेकिन अगर यही पीताम्बर भगवान श्री कृष्ण की बात हो जाए, भगवान श्री कृष्ण की, है ना, और ये मुरली लगाए हुए, ये मोर पंख लगाए हुए, है ना, तो बेटा ये ये भगवान कृष्ण की बात हो रही है, तो यहां पर भगवान कृष्ण क्या हो गए?
हाँ अब मुरली बजा रहे हैं। तो भगवान कृष्ण पीताम्बर, है ना? तो ये इनके लिए आ गए तो यहाँ बहुब्री हो जाएगा। अंतर क्लियर हो गया होगा। अगर भगवान कृष्ण को कर रहे हैं तो बहुब्री अगर दोनों ऑप्शन दे दे तो यार क्वेश्चन फंस जाएगा, है ना? एक दे दे तो फिर सही रहेगा। हाँ संस्कृत से आप निकाल सकते हो कैसे? एक में पीताम्बरम होता है, देखो। यही तो फ़ायदा है संस्कृत पढ़ने का, है ना? एक में पीताम्बर होगा, एक में पीताम्बरा होगा। तो अब इनमें फिर हो जाएगा, जो पीला अंबर है, वस्त्र है अंबरम, पीताम्बरम, है ना? और जो पीताम्बरा भगवान कृष्ण के लिए हो जाएगा, समझ गए? तो बेटा ये हो गया, तुम्हारे ये तो कंप्लीट हो गए। अब हम लोग, ये समझ गए बेटा? हाँ तो ये कला याद रखना, ठीक? अरे याद तुम ये रखना कि छह समास थे और छह समास ये ऐसे ही से बताए गए थे, ठीक? आगे चलते हैं हम लोग। बहुब्री बताई दिया भाई साहब, रघुपति राघव राजा राम, जेब कतरा, ये सब इसके उदाहरण है, जेब को कतरने वाला, खेचर। अब जेब कतरा उसी को बोलोगे यार जो जेब को काटने वाला होगा, है ना? वो जेब कतरा सबको तो नहीं बोल दिया जाएगा, है ना? और इसके बाद घृत में मिला हुआ गिरह काट किसको बोलोगे? गिरह को काटने वाला, है ना? तो भैया यही सब, खेचर आकाश में विचरण करने वाला, धन में जय धनंजय, गोबर गणेश, है ना? अब देखो गोबर गणेश, गोबर से बना हुआ गणेश, तो गोबर गणेश किसको बोलोगे जो गोबर से बने? तो यहाँ से बेटा तुम्हारी आज की क्लास होती है खत्म, समाप्त, और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए आप लोग जो है पढ़ते रहिए, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, प्रसन्न रहिए, गर्मी में ज़्यादा ना निकलिए क्योंकि इस समय बारिश ज़्यादा हो रही है। अब देखो वो सब अलग की बात, टेलीग्राम चैनल बेटा एक बार वो कर लो, ठीक? और यार एक काम और कर लो कि वीडियो पूरा देखा करो तभी मज़ा आएगी। अब पता चला पाँच मिनट देखे तुम, हटा दिए। अब बताओ इसके बीच में हमने कितनी बढ़िया बातें बताई। आज तो हमने कम से कम दस कहानियाँ सुनाई। अब जिन बच्चों ने नहीं सुना वो एक बार बैक करके देख लेना, ठीक? मतलब क्या है, कैसे भी तुम्हें समझ में आए। जो इंटरेस्टेड हैं वो तो देखो पढ़ेंगे, उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है और उनके लिए हमेशा कोचिंग का जितने भी कोचिंग के लिए एफर्ट्स हैं वो सब उनके लिए है। जो नहीं अभी इंटरेस्टेड हैं भैया, अगस्त में शायद पुलिस भी लगा है और दिसंबर में आर ओ आर ओ भी लगा है, तो यार ये दो तो वैकेंसियाँ आपकी ऐसे ही लगी हुई हैं, मतलब इनको तो देख ही के करो। और भी जो ज़रूरतमंद हो उनको भेज देना। वैसे यूट्यूब पे बहुत मटेरियल है, लेकिन कम से कम आपके जान पहचान वाला कोई है, है ना, उसको भेज दो। यहाँ कोचिंग भी आपकी जान पहचान की है तो कम से कम उनको शेयर करो, फॉरवर्ड करो, है ना, लाइक करवाओ, कमेंट करवाओ, दिखवाओ उनको, वॉच वगैरह दिखवाओ, उनको समझ में आए कुछ, ठीक। चलो मिलते हैं फिर कल।